स्वास्थी और संदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्ति और सौंधरिया कॉफी के अंदर पाए जाने वाला एंटी एजिंग को अपर्टिस तुचा पर बढ़ती हो निके लक्षनों को दिखने नहीं देता है। को दूर करने में भी मदद करता है। वचा को ग्लोइंग वा हेल्दी बनाने के लिए शहद का इस्तमाल खूब क्या जाता है। यो तो कॉफी और शहद दोनों को अलग-अलग इस्तिमाल करना भी फाइदा पहुचाने वाला ही होता है। लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाय जाता है तो फाइदा कई गुणा बढ़ जाता है। तो फिर कॉफी और शहद को अपनी चहरे पर कैसे अपलाई करना है इसके बार में जाने के लिए बनेरे इस वीडियो के साथ। इसके लिए एक बॉल में एक चमच कॉफी ले ले। इसके बाद इसमें दो चमच शहद डालकर अच्छे से मिक्स कर ले। जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इस अपने फेस पर अपलाई करें। इसे अपने फेस पर लगाने के लिए अपने फेस को किसी कीले तॉली की मदद से साथ कर ले। इसके बाद इसे लेकर अपने पूरे चहरे पर अपलाई करें। 20-25 नट इसे लगा रहने दे फिर पानी से जहरा दोले बहतर रिजल्ट पानी के लिए वीक में 2-3 दिने से जरू ट्राए करें कौफी और शहद से बड़ा पैक इसकिन को काफी फायदा पहुचाता है नियमित इस पैक का इस्तिमाल करने से एकने, पिंपल, ब्लैक हेट्स, पिग्मेंटेशन जैसे समस्याएं धीरे-धीरे खत्म होने लगती है साथी चहरा बेदा, निखरी वज़वाने चराने लगता है तदा हमारे वीडियो पसंद आई हो, तिसे लाइक और शेर चरूर करें ताकि इसे तरह हम नहीं ने जानकारिया आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद